नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के अपने इस वीडियो में हम विज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो जिन प्रश्नों की हम यहाँ बात करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसमें उच्चतम ऊर्जा होती है। ठीक है, हमें ये बताना है कि उच्चतम ऊर्जा किसमें होती है। ऑप्शन ए नीला प्रकाश, ऑप्शन बी हरा प्रकाश, ऑप्शन सी लाल प्रकाश और ऑप्शन डी पीला प्रकाश। तो इसका जो सही आंसर है वह है नीला प्रकाश। ठीक है, नीले प्रकाश में सबसे उच्चतम ऊर्जा होती है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे कि किसी तरंग की जो ऊर्जा है वह उसके जो तरंग दैर्ध्य होता है उसके व्युत्क्रमानुपाती होती है। ठीक है, तो जो तरंग की ऊर्जा है उसके तरंग दैर्ध्य के व्युत्क्रमानुपाती होती है। और जो नीला रंग है इसका जो तरंग दैर्ध्य है यह लाल रंग के तरंग दैर्ध्य से क्या होता है, न्यूनतम होता है, इसलिए नीले रंग की जो ऊर्जा है वह लाल रंग से ज़्यादा होती है। ठीक है, और रंगों का सीरियल जो है इस प्रकार है कि बै जा नीह पी नाला हम इसको पढ़ते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, इसको भिग बेयोर के नाम से भी जानते हैं। तो बैंगनी रंग से स्टार्ट करते हैं और लाल रंग पे खत्म होता है। तो हम जब देखेंगे कि नीला रंग हमारा यहाँ पर है, ठीक है, तो नीला रंग की ऊर्जा ज़्यादा होगी और लाल रंग की ऊर्जा कम होगी। आगे बढ़ेंगे कि सफ़ेद प्रकाश में उपस्थित निम्नलिखित रंगों में से कौन सा रंग कांच के प्रिज्म द्वारा सबसे कम विचलित होता है। ठीक है, हमें बताना है कि अगर सफ़ेद प्रकाश को हम किसी भी प्रिज्म, कांच के प्रिज्म पर डालते हैं तो उस प्रिज्म के द्वारा सबसे कम विचलित होने वाला रंग कौन सा है। ऑप्शन ए हरा रंग, ऑप्शन बी लाल रंग, ऑप्शन सी बैंगनी रंग और ऑप्शन डी नारंगी रंग। तो इसका जो सही आंसर है वह है लाल रंग। ठीक है, तो जो कांच का प्रिज्म होता है उसमें सबसे कम जो विचलन होता है जिस रंग का, वह होता है लाल रंग का। आप ये देख रहे हैं ये प्रिज्म है, यहाँ से सफ़ेद प्रकाश डाला गया है तो इसमें जो लाल रंग है उसका विचलन सबसे कम हुआ है, जबकि जो जामुनी रंग है इसका जो, जो बैंगनी रंग है इसका क्या हुआ है, सबसे ज़्यादा विचलन हुआ है। ठीक है, तो निर्वात अथवा वायु में विभिन्न रंगों के प्रकाश का वेग एक समान किंतु किसी अन्य पदार्थ में भिन्न भिन्न होता है और किसी पदार्थ का अपवर्तनांक विभिन्न रंगों के प्रकाश के लिए भिन्न भिन्न होता है। कांच या शीशे में बैंगनी रंग के प्रकाश का वेग सबसे कम होता है तथा लाल रंग के प्रकाश का वेग सर्वाधिक होता है। ठीक है, तो जो बैंगनी रंग होता है इसका वेग होता है कम, इसलिए यह जाके प्रिज्म में मुड़ जाता है ज़्यादा, और लाल रंग का वेग होता है ज़्यादा तो यह सीधा निकल जाता है।
आगे बढ़ेंगे कि हमें वास्तविक सूर्योदय के कुछ मिनट पूर्व ही सूर्य दिखाई देने का क्या कारण है। ठीक है, जब सूर्योदय होता है उसके कुछ समय पहले ही हमें सूर्य दिखाई दे जाता है, तो इसका क्या कारण है? ऑप्शन ए प्रकाश का विकिरणन, ऑप्शन बी प्रकाश का विवर्तन, ऑप्शन सी प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन और ऑप्शन डी प्रकाश का अपवर्तन। तो इसका जो सही आंसर है वह है प्रकाश का अपवर्तन, यानी प्रकाश के अपवर्तन के कारण ही हमें सूर्योदय के समय और सूर्य जब डूबता है तो उस कुछ समय के लिए हमें यह सूर्य दिखाई देता रहता है। ठीक है, तो प्रकाश के अपवर्तन के कारण सूर्योदय के कुछ समय पहले और सूर्यास्त के कुछ समय बाद भी सूर्य क्षितिज के नीचे होने पर भी हमें दिखाई देता रहता है। आगे बढ़ेंगे कि आकाश का रंग नीला किस कारण से होता है। ठीक है, जो आकाश है वह नीला हमें दिखाई देता है तो किस कारण से हमें दिखाई देता है? ऑप्शन ए प्रकाश का विकिरणन, ऑप्शन बी प्रकाश का परिक्षेपण, ऑप्शन सी प्रकाश का व्यतिकरण और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह है प्रकाश का प्रकीर्णन। ठीक है, तो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण ही जो आकाश होता है वह नीले रंग का दिखाई देता है। आगे बढ़ेंगे कि हमें हरी घास का रंग हरा क्यों दिखाई देता है। ठीक है, जो हरी घास होती है उसको हम देखते हैं तो उसका रंग हमें हरा क्यों दिखाई देता है? ऑप्शन ए यह हरे रंग के प्रकाश को हमारी आंखों पर परावर्तित करती है, यह हरे रंग के प्रकाश को अवशोषित करती है, यह हरे रंग के अतिरिक्त सभी रंगों के प्रकाश को परावर्तित करती है और इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है कि यह हरे रंग के प्रकाश को हमारी आंखों पर परावर्तित कहती है। ठीक है, जैसे कोई भी वस्तु है यह जिस रंग को परावर्तित करेगी वह वस्तु हमें उस कलर की दिखाई देगी। ये होता है इसके रंग का रंग। तो जो घास होती है यह सभी रंगों को छोड़कर सिर्फ हरे रंग को अपने से परावर्तित कर देती है, इसलिए जो घास होती है वह हमें हरे कलर की दिखाई देती है। ठीक है, तो हरी घास की पत्तियों पर पड़ने वाले प्रकाश से पत्तियों में उपस्थित प्रकाश संश्लेषी वर्णक मुख्यतः लाल, नीला और नारंगी प्रकाश को अवशोषित करते हैं और हरे रंग के प्रकाश को परावर्तित करते हैं। इसी कारण जो पत्तियां हैं वह हरे रंग की दिखाई देती हैं। आगे बढ़ेंगे कि कार में पीछे के यातायात के दृश्य अवलोकन के लिए किस प्रकार के शीशे का प्रयोग होता है। ठीक है, कार में जो हम साइड मिरर देखते हैं तो इस साइड मिरर में जो यह शीशा लगा होता है यह कौन सा दर्पण होता है। ठीक है, ये हमें बताना है। ऑप्शन ए अवतल दर्पण, ऑप्शन बी बेलनाकार दर्पण, ऑप्शन सी उत्तल दर्पण या ऑप्शन डी समतल दर्पण। तो इसका जो सही आंसर है वह है उत्तल दर्पण। ठीक है, तो कार के जो शीशे लगे रहते हैं जिसको हम साइड मिरर के नाम से जानते हैं, तो इसमें जो शीशा यानी दर्पण का प्रयोग होता है, इस दर्पण का होता है उसका नाम है उत्तल दर्पण। आगे बढ़ेंगे कि उत्तल दर्पण के द्वारा जो प्रतिबिंब है यह आभासी, सीधा एवं वस्तु से छोटा बनता है। ठीक है, यह आभासी बनेगा, जैसी वस्तु है उसका सीधा का सीधा बनेगा और वस्तु से कैसा बनेगा, छोटा बनेगा। और इसके द्वारा काफी बड़े क्षेत्र की वस्तुओं का प्रतिबिंब एक छोटे से क्षेत्र में बन जाता है। ठीक है, साइड मिरर रहता तो छोटा है लेकिन पीछे का दृश्य काफी रहता है, तो उस सारे दृश्य को वह साइड मिरर में हमें दिखा देता है। इस प्रकार उत्तल दर्पण का दृष्टि क्षेत्र अधिक होता है और इसी कारण ही इसे मोटर वाहनों में तथा बसों में चालक के बगल में पीछे के ट्रैफिक के दृश्य अवलोकन के लिए लगाया जाता है। ठीक है, तो यह होता है उत्तल दर्पण का। आगे बढ़ेंगे कि दाढ़ी बनाने के लिए किस दर्पण का उपयोग करते हैं। ठीक है, जब हम दाढ़ी बनाते हैं तो किस दर्पण का उपयोग करते हैं? ऑप्शन ए अवतल दर्पण, ऑप्शन बी समतल दर्पण, ऑप्शन सी उत्तल दर्पण और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वह है अवतल दर्पण। ठीक है, जब हम दाढ़ी बनाते हैं तो जिस दर्पण का यूज करते हैं उसको बोला जाता है अवतल दर्पण। और अवतल दर्पण के कुछ और यूज हैं, जैसे दाढ़ी बनाने में तो यूज हो गया, कार की हेडलाइट में भी इसका यूज होता है और मेकअप के मिरर में भी इसका यूज होता है, और जो डेंटल यानी दंत चिकित्सक होते हैं वो भी इसका यूज करते हैं। आगे बढ़ेंगे कि जो अवतल दर्पण होता है एक गोलाकार टाइप का दर्पण है जिसके उभरे हुए तल पर पॉलिश होती है तथा अंदर का तल परावर्तित होता है। ठीक है, यह इस प्रकार का दर्पण होता है। ठीक है, तो इसका जो उभरा हुआ तल है इस पर होती है पॉलिश और इधर से यह प्रकाश इसमें हम डालते हैं। ठीक है, तो इसके द्वारा प्रतिबिंब दर्पण के सामने बड़ा बनता है, इसलिए इस दर्पण का प्रयोग दाढ़ी तथा बाल बनाने के शीशे के रूप में किया जाता है। आगे बढ़ेंगे कि धूप से बचने के लिए छाते का रंग संयोजन निम्न में से कौन सा उचित है? ऑप्शन ए ऊपर काला नीचे उजला, ऑप्शन बी ऊपर उजला नीचे काला, ऑप्शन सी मात्र काला और ऑप्शन डी मात्र उजला। तो इसका जो सही आंसर है कि ऊपर उजला और नीचे काला। ठीक है, तो जो छाता होता है, अगर हम धूप का छाता ले रहे हैं तो हमें ये देखना चाहिए कि ऊपर का रंग उजला हो और नीचे का रंग, रंग कैसा हो, नीचे का रंग हो काला। आगे बढ़ेंगे कि खगोलीय दूरदर्शी से बना प्रतिबिंब किस प्रकार का होता है। ठीक है, तो जो खगोलीय दूरदर्शी होता है इससे जो प्रतिबिंब बनता है वह किस प्रकार का होता है ये हमें बताना है। ऑप्शन ए काल्पनिक और छोटा, ऑप्शन बी काल्पनिक और बड़ा, ऑप्शन सी वास्तविक और छोटा और ऑप्शन डी वास्तविक और बड़ा। तो इसका जो सही आंसर है वह है काल्पनिक और बड़ा। ठीक है, तो जो खगोलीय दूरदर्शी होता है इससे जो प्रतिबिंब बनता है वह काल्पनिक होता है किंतु बड़ा बनता है। ठीक है, तो thank you दोस्तों, इस प्रकार के वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।